स्वागत है आप सभी का Shiv DP learning channel पर। तो जिस तरह से आपको यहाँ पर एक Art बनाया हुआ दिख रहा है प्राकृतिक दृश्य का, यदि आप ऐसे ही आप भी प्राकृतिक दृश्य बनाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसे जैसे मैं कर रहा हूं और जो कलर मैं पहले इस्तेमाल कर रहा हूं, आप उसी कलर से एक कागज़ लीजिए और उसके ऊपर इस तरह से पेंट करना स्टार्ट करिए। जिस जिस तरह से मैं आप सभी को बता रहा हूं उस उस तरह से अगर आप ये काम करते हो तो निश्चित तौर पर शुरुआत में जो आपको आकृति दिखी थी वही आपको अंत में बनकर दिखेगी। और अगर आप सभी लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ली, कर लीजिए। कला की चाहे आप 10 में हो चाहे 12 में हो, पूरी तैयारी हमारे चैनल से आपको हो जाएगी और अन्य विषयों की भी तैयारी हमारे चैनल पर कराई जा रही है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर रखें, ठीक। तो देखिए यहाँ पर जो है नीचे आपका जो लालिमा पूर्ण रंग था उससे मैंने इसको कलर किया और ऊपर जो है एक अलग डिफरेंट कलर जो कि ब्लू कलर, ब्लू से थोड़ा अलग है, तो उस कलर का हम यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक। तो जो कलर हम यहाँ पर ले रहे हैं उसी कलर को आप यहाँ पर लेकर उसके ऊपर पेंट करिए। ये जो अभी लालिमा, लालिमा पूर्ण कलर था उसके ऊपर हमने यहाँ पर थोड़ा सा वाइट कलर लगाया है, क्योंकि आकाश में वाइट होता है और सुबह के समय में जो है सूर्य का जो प्रकाश होता है वो लाल होता है, तो उन दोनों का मिश्रण दिखना चाहिए। इस तरह से हम यहाँ पर इसको डिजाइन कर रहे हैं और आपको भी ऐसे ही करना है जैसे किया जा रहा है, एज इट इज़ करना है, न इससे कुछ कम करना है न इससे कुछ ज़्यादा करना है, बस जिस जिस तरह से यहाँ पर किया जा रहा है आप करते रहिए। पीले कलर का यूज करके आप नीचे यहाँ पर पेंट करना स्टार्ट कर दीजिए। जहाँ तक मैं पेंट करूँगा उस तरह से आप करेंगे, ठीक है। जैसे मैंने थोड़ा सा पेंसिल से पहले बनाया था, आप इस तरह से जो है लाइन भी खींच सकते हैं ताकि जो है जो आकृति यहाँ पर दे, दे, देने वाले हैं हम वो आकृति यहाँ पर आराम से बन जाए, ठीक। तो इस तरह से यहाँ पर हम आप पीला करने के बाद नीचे से जो ऊपर वाला कलर था वही यहाँ पर हम नीचे फिर यूज कर रहे हैं, ठीक। अब इसको जो है थोड़ा सा करने के बाद जो है अभी आपका जो है 20% काम इस मतलब की आकृति को बनाने के लिए किया गया था। अब पीले कलर के ऊपर ऐसे थोड़ा सा ऊपर से जो है लालिमा पूर्ण कलर जो था उसको ऐसे हम यहाँ पर फिर से थोड़ा का करके दिखा दे रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये आप ऐसे यहाँ पर करिए और इसको जैसे जैसे मैं पेंट कर रहा हूँ ऐसे ही आप भी पेंट करेंगे। चाहे तो आप वीडियो को रोक रोक कर देखिए, चाहे एक बार में देखकर पूरा समझ कर ये चीज़ बनाइएगा, ठीक। तो इस तरह से हम यहाँ पर कर रहे हैं और आप चाहें तो बीच बीच में स्क्रीनशॉट लेकर जो है उस इसको रखे रहिए कि कैसे कैसे तैयार हुआ, ताकि आप उस तरह से देख देख कर इसको जो है बनाते जाएं।
नीचे का जो नीला रंग है वो हमने यहाँ पर ज़्यादा मतलब डार्क किया है, उसको ज़्यादा गाढ़ा किया ताकि वो नीला रंग आपका अच्छे से दिखने लगे। तो यहाँ पर नीचे वाला इस तरह से मैंने कर दिया है। अब देखिए ऊपर से भी मैंने यहाँ नीले कलर का यूज कर रहा हूँ और किस तरह से बारीकियों का ध्यान दे, बारीकियों का ही ध्यान देना है। अगर आप यहाँ बारीकियों का ध्यान देकर चित्र बनाते हैं तो निश्चित तौर पर बहुत अच्छा चित्र आप तैयार कर लेंगे, ठीक। तो देखिए यहाँ पर अब असली कलाकारी जब दो मतलब कलरों के बीच में जो डिज़ाइन होता है उसकी होती है। अगर आप ये सब करने में सक्षम रहें तो मुझे लगता है कि आप एक अच्छा चित्र ज़रूर यहाँ पर बना पाओगे, ठीक। तो इस तरह से यहाँ पर जो है इस रंग से आप इसको जो है करिए, ये हरे कलर का है तो इस तरह से आप इसको यहाँ पर पूरा एक रास्ते का शेप देना है आपको, तो इस तरह से आप कर लीजिए। थोड़ा टेढ़ा वेढ़ा हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं, जब कलर करोगे तो बहुत अच्छा लगने लगेगा, ठीक। तो इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि हमारा हल्का सा टेढ़ा हो गया अब क्या होगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक, ये ध्यान दीजिएगा। तो इस तरह से बस आप कलर जो रखे हैं उसका संयोजन अच्छे से करते जाइए और इस तरह से आपका ये जो है आकृति बनती जाएगी। तो अब यहाँ इस चित्र की बात करें तो 40% इस चित्र में जो है काम हो गया है। इसके बाद जो है घरों घरों को बनाया जाएगा और उसके बाद पेड़ वगैरह भी बनाए जाएंगे। जो ये आपका एकदम ग्रीन अभी मैंने बनाया है, यहाँ पर पेड़ लगाए जाएंगे, इसीलिए जो है इसका नीचे वाली भूमि पूरा मैंने ग्रीन कर दिया, ठीक। तो ये जो आपका है पैरेट कलर यहाँ पर अभी जो मैंने बनाया बाउंड्री उसकी उस तरह से बना दीजिए। उसके बाद अब ये रेड कलर से आप जो है इसको पूरा बनाइए, ठीक। आ, रेड कलर से पूरा यहाँ पर इस तरह से इसको बनाइए तो बड़ा अच्छा लगेगा कुछ देर के बाद, ठीक है। तो ये आपका रास्ता तैयार होगा कुछ देर के बाद। देखिए मैंने पूरा जल्दी से कर दिया ताकि आपका टाइम भी बच जाए। तो इस कलर से और इसके ऊपर थोड़ा सा सफ़ेद कलर सा इस तरह से करिए ताकि रास्ता जो है बड़े अच्छे शाइनिंग में रास्ता जो है आपको क्लियर दिखने लगे। तो इस तरह से आप इसको जो है बनाइए और इसके ऊपर आप फिर इसके सफ़ेद कलर ऐसे पट्टी लगा दीजिए। तो इसके बाद आप इसको फिर साइन करिए, फिर इसको घिसिए थोड़ा। इससे क्या होता है कि रास्ता जो है एकदम क्लियर दिखने लगे, ऐसा नहीं लगेगा कि दो रंग इसमें मतलब कि बने हैं। वो धीरे धीरे आपको ऐसा लगना चाहिए कि वो एक रास्ता है और बीच में ज़्यादा चला गया है और किनारे किनारे जैसे रास्ते पर कम चला गया होता है तो वो चीज़ दिखना चाहिए। आकृति वही जो रियल लगे, मैं बार बार बोलता हूँ, ठीक है। आ, चित्र वही जो रियल लगे, ऐसा नहीं है कि चित्र में आ, वो रियल ना लगे तो वो चित्र मतलब मेरे ख्याल से तो वो चित्र नहीं माना जाएगा। तो रियल लगे इस तरह का आपको यहाँ पर एक चित्र बनाना पड़ेगा। और जो जो यहाँ पर किया जा रहा है इन सारी बातों का, इन सारी बारीकियों का आप ध्यान दीजिए। एक दो बार अगर परीक्षा रहते अगर आप इसको बना लेते हैं तो निश्चित तौर पर आप एक अच्छी आकृति ज़रूर बनाएंगे। और अगर कला में अभी तक कुछ बनाना नहीं आता तो आप मान के चलिए 80 से 90 नंबर कला में आप सभी को मिल जाएगा। और मैं दिखाऊंगा कि ये जो आ, कला बनाया गया है कितना मतलब कि मार्कशीट में नंबर आया, तो मैं नंबर भी दिखा दूंगा। अगर आप कहेंगे तो अगले मतलब कि वीडियो में नंबर भी दिखा दूंगा कितना कला में नंबर मिला था, ठीक।
तो इस, इस तरह से यहाँ पर जो है रास्ते के बगल जो है थोड़ा सा सजा दिया जा रहा है ताकि रास्ता और खूबसूरत दिखने लगे, ठीक। तो अब जो आपका जो ये चित्र है इसका 50% से अधिक काम जो है यहाँ पर कर लिया गया है। अब देखिए जो है इतना थोड़ा सा मैंने कर कर वीडियो रोक दिया था ताकि जो है जल्दी से आपको कम समय में आकृति बनाकर दिया जाए। तो इस तरह से यहाँ पर जो है अब जो हरे कलर से मैंने इसको पोतना स्टार्ट किया। अब यहाँ पर आपको एक घर जो है बनाकर दिखाना होगा। तो इस तरह से देखिए यहाँ पर डिज़ाइन किया जा रहा है। यहाँ पर घर बनेंगे, पीछे जो है पेड़ मतलब कि रहे, पीछे जंगल टाइप मतलब कि झाड़ी टाइप का लगे, इसलिए ऊपर जो है आप हरे कलर से उसको पेंट कर दीजिए, ठीक। और ये जो आपका जो अभी सफ़ेद सफ़ेद बीच में बच रहा है, यही हाउस है, यही होम है, यही घर है, यही में रहना है, मतलब आप समझ ही रहे हैं। तो इस तरह से जो है यहाँ पर बना दिया जा रहा है। अब इसमें थोड़ी सी डिज़ाइन करना है। तो ये जो कलर है इस कलर का यूज करके आप घर को भी थोड़ा सा ये पीला से जो है हल्का डार्क की ओर जो है डार्क पीला आप मान सकते हैं इसको। तो आप यहाँ पर लेकर इसको जो है पेंट करिए। तो इसमें जो पहला घर है उसके सामने वाला भाग पेंट कर रहे हैं और दूसरा जो है उसके बगल वाला भाग पेंट कर रहे हैं। और फिर तीसरे मतलब कि घर का भी ये सामने वाला जो पार्ट है या फिर कहिए पीछे वाला पार्ट जो है हम पेंट कर रहे हैं। जैसे भी पेंट किया जा रहा है आप यहाँ पर इस तरह से करिए। तो कुछ देर के बाद जो है आपके घर की भी आकृति यहाँ पर बनकर लगभग आकृति समझिए पहले ही था, उसी में कलर करके जो है आपको डिज़ाइन बनाकर दिखाया जा रहा है। तो ये चीज़ यहाँ पर हो रही है और इस तरह से जो है लगभग लगभग आपका अब चित्र में जो है 80% कार्य हो चुका है। बचा हुआ है जो आपका 20% उसमें आपको पेड़ बनाना है और पेड़ बनाने के बाद थोड़ी सी शाइनिंग इस चित्र को और देना है ताकि यहाँ पर एक रियल चित्र बन जाए। देखिए जो आपका घर है उसमें यहाँ पर इस कलर से हमने जो है उसकी छप्पर को मतलब कि रख लगा दिया है ताकि घर में जो छप्पर है वो भी आपका दिखने लगे। तो ये चीज़ यहाँ पर देखिए इस तरह से कर दिया गया है। और घर के छप्पर बनाने के बाद हमारा अगला काम जो होगा वो मैं बार-बार आप सभी से बोल रहा हूँ कि हमारा अगला काम जो है वो वृक्ष बनाने का होगा, पेड़ बनाने का होगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा घर में जैसे खपड़ा बना रहे उस तरह से मैंने इसको बना दिया। तो कितना अच्छा है और कितना खूबसूरत घर बन गया। खिड़कियों और दरवाज़ों को जो है काले कलर से यहाँ पर दिखा दिया गया है। अब जो है आपका झाड़ी हो गया, उसके पीछे आसपास पेड़ खूब बड़े मतलब छोटे-छोटे जो है दूर वाले पेड़ दिख रहे हैं। अब इसके घर के पास में एक बड़ा सा पेड़ बनाना है जो नारियल या ताड़ का पेड़ होगा। तो उस पेड़ को यहाँ पर आपको दिखाना होगा। और देखिए यहाँ पर एक वृक्ष आपका तैयार किया जा रहा है जो जस्ट घर के जस्ट पीछे है, ऐसा लगे।
और इस पे जो है इस तरह से हम कलर के ही संयोजन से उस पेड़ को जो है देखिए कितना खूबसूरत बना दिए हैं, बस आप देखिए। तो इस तरह से बस थोड़ी सी कलाकारी करना है। देखो क्या कर रहा है, हाथ को ऐसे बार बार उस पर हिलाया जा रहा है, इसी से बनता चला जा रहा है। तो बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ समझने की, बारीक समझ हो तो आपसे चित्र ज़रूर बनेगा, अच्छा बनेगा, बढ़िया बनेगा, ये ध्यान दीजिए, ठीक। तो देखिए यहाँ पर एक पीछे इस तरह से एक वृक्ष बनेगा। अभी ताड़ का भी वृक्ष हमें हम लोगों को यहाँ पर बगल में बनाना है और वो बना देंगे तो इस चित्र में खूबसूरती आ जाएगी, ये मान के चलिए। ये चित्र काफ़ी काफ़ी खूबसूरत दिखने लगेगा और उसी चित्र का यहाँ पर आप सभी को इंतज़ार भी है कि वो आपका यहाँ पर बने, ठीक। तो पीछे वाला पेड़ भी लगभग लगभग बनकर तैयार हो चुका है। अब आगे वाला पेड़ हम यहाँ पर इसके बाद बनाने जा रहे हैं, ठीक। तो ये पीछे वाला पेड़ कंप्लीट हो गया है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिखने लगा, ठीक। अब जो है यहाँ पीछे वाला पेड़ बनाने के बाद जो है उसको थोड़ा सा उसके शाखाओं को जो वृक्ष की तना है उसको थोड़ा सा कलर कर दे रहे हैं। अब जो है इसके आगे वाला पेड़ यहाँ पर हम तैयार कर रहे हैं। देखिए कुछ करना नहीं है, बस उसकी एक बड़ी सी शाखा यहाँ पर ला दीजिए और इसमें इस तरह से आप पहले इसको बनाइए, फिर उसमें डिज़ाइन लगाइए, मतलब कि जो उसमें टहनियाँ निकलती हैं। हाँ, ये करना तो बहुत आसान होता है, मुझे नहीं लगता कि आपको ये करना भी कठिन लगता होगा। तो ये करना जो है बहुत बहुत आसान है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस तरह से यहाँ पर ये बन जा रहा है, बस आप इसको देखते रहिए, ठीक। अभी इसमें हरे कलर का पत्ती बना देते हैं तो ये भी अच्छा लगने लगेगा। तो इस तरह से ये आपका वृक्ष लगभग लगभग बनकर तैयार होने वाला है। बस कुछ ही सेकंड का फासला है आपको एक अच्छी आकृति से जो बोर्ड में आप बनाने वाले हो, बहुत थोड़ा सा फ़र्क रह गया है। और आपको ऐसी ही आकृतियाँ और अगर चाहिए तो बीच में मैंने एक नाव बनाकर जल्दी से उसके ऊपर यहाँ पर जो है उसका पताका लगा दिया है, ठीक। उसको रेड कलर से यहाँ पर हमने उसको रंग दिया है। तो अगर आपको ऐसा चित्र बनाना है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए बहुत अच्छा से बन गया। Thank you so much. जय हिंद।